बारिश के मौसम में गर्मा गर्म समोसे मिल जाए तो उसकी बात ही कुछ और है, और वो भी घर के बने हो तो काफ़ी टेस्टी और खस्ता समोसे की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए इसे बनाते हैं अभी। समोसे तो ऐसे स्नैक्स हैं जो बड़े और छोटे सभी काफ़ी पसंद करते हैं और हर मौसम में खाए जाते, बट बरसात के मौसम में ये ज़्यादा पसंद किए जाते। तो चलिए इसे बनाते हैं। एक कप मैदे के लिए मैंने इसमें इसमें अब थोड़ी सी अजवाइन आप हाथ से मसल के इसमें डाल दें। वन फोर्थ चम्मच इसमें मैंने नमक ऐड किया और इसमें तीन से चार चम्मच घी के डाल दिया, या फिर आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं इसमें। अभी आटे को अच्छे से हाथ से मिला लें आप, और ये देखिए हाथ में जब ये अच्छे से ये इकट्ठा होने लगेगा आटा तो समझ लीजिए अच्छे से ये मिक्स हो गया। अभी इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें। इसमें मैंने वन फोर्थ कप पानी का ऐड किया। जिस कटोरी से आप इसकी मेजरमेंट लोगे मैदे के आटे की, उसी कप से आप इसका पानी भी ले। वन फोर्थ कप लगा। अभी इसे अच्छे से आटे को गूंद के मैंने बीस से पच्चीस मिनट के लिए गीले कपड़े में लपेट के रख दिया। समोसे की फीलिंग तैयार करने के लिए पहले इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने उबले हुए आलू लिए, गरम मसाला, ज़ीरा, धनिया पाउडर, नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, लहसुन और हरी मिर्ची ली। आलू को मैंने बारीक कट कर लिया। पैन में अभी मैंने सरसों का तेल ऐड कर दिया। इसमें एक चम्मच ज़ीरा का ऐड किया, धनिया पाउडर का ऐड किया, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। अभी इसमें मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट और हरी लाल मिर्ची डाल दी। इसे भी अच्छे से भून लें। इसे अच्छे से भूनने के बाद इसमें मैंने हल्दी, नमक इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। मैंने इसमें आधा चम्मच नमक ऐड किया। गरम मसाला भी इसमें डाल दिया। अभी इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लाल मिर्च पाउडर भी डाल दी। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हमने बॉईल किए हुए आलू भी ऐड कर दिए। इसे भी अच्छे से अब मिक्स कर लेंगे और मैश करेंगे अच्छे से। आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे कि इसमें मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। और अभी मैंने इसमें नींबू का रस भी ऐड कर दिया, एक नींबू का रस ऐड किया। इससे काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट आता, चटपटा और खट्टा। अभी ये देखिए बीस पच्चीस मिनट के बाद ये आटा भी मैंने चेक किया। अब थोड़ा सा और इसे अच्छे से आटे को मसल लेंगे। आटे को अच्छे से एक दो मिनट तक अच्छे से मसल ले कि इसके बाद जो हम रोटी बनाएंगे वो अच्छे से बने। मैंने अभी इसे इक्वल पार्ट में कट कर लिया। इसके अब हम पेड़े बनाएंगे। अब इसके मैंने पेड़े बनाने शुरू कर दिए। अब इसकी हम रोटी बनाएंगे। मैदे की जो रोटी हम तैयार करेंगे वो प-, बिल्कुल पतली होनी चाहिए। जितनी पतली होगी उतना ही अच्छा samosa crispy खस्ता बनेगा। क्योंकि मैदा जो होता है अगर हमने इसे पतला नहीं किया तो ये श्रिंक हो जाता है और मोटा हो जाता है। तो इसलिए इतना जितना पतला हो सके उतना पतला करें और इसे बीच में से कट कर लें।
रोटी को कट करने के बाद हम एक ही पीस में इसका samosa बनाएँगे। अब इसके किनारों में अब हम पानी लगाना शुरू करेंगे जिससे ये अच्छे से चिपक जाए। अब इसे बीच में से फोल्ड करेंगे और इसे अच्छे से सील करेंगे कि खुले ना, नहीं तो samosa अगर फट गया तो वो स्टफिंग जो है वो बाहर निकल आएगी। तो आप इसे अच्छे से दबा के प्रेस करके इसे दबाएँ कि अच्छे से खुले ना, बीच में से अच्छे से इसे सील करें। अब इसमें हम आलू की स्टफिंग भर देंगे। ये देखिए, और हाथ से आप इसके ऊपर के किनारों को दबाते जाएँ और फोल्ड करते जाएँ। और जहाँ से आपको ये मोटा लग रहा थोड़ा तो इसे हाथ से दबा के लंबा कर दें। तो ये देखिए, इसकी ये शेप बन चुकी है समोसे की। ये देखिए, समोसे की जो रोटी है वो आप पतली ही रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। अगर ये मोटी बनी तो जब आप इसे फ्राई करेंगे तो ये बाहर से तो पक जाएगी पर अंदर से कच्चा रहेगा, तो ये बाहर ज़्यादा samosa बिल्कुल भी नहीं बनेगा। तो ये जितनी पतली इसकी रोटी होगी उतना ही अच्छा ये क्रिस्पी बनेगा samosa. तो ये देखिए, आप ऐसे ऐसे बनाते चले जाएँ। जो पहली बार समोसे बना रहे होंगे उसे थोड़े शेप बनाने में प्रॉब्लम आएगी, पर जैसे जैसे वो एक दो समोसे बना लेंगे उनकी शेप भी देने आ जाएगी उन्हें। समोसे बनाने के बाद मैंने इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखा, जिससे कि बाहर की लेयर वो कड़क हो जाती है और samosa काफ़ी खस्ता बनता। तो अभी मैंने पैन में सरसों का तेल डाल दिया। तेल को गर्म करने के बाद अभी इसमें मैंने समोसे डालने शुरू कर दिए। समोसों को फ्राई करते टाइम इसका जो फ्लेम है वो लो होना चाहिए। लो फ्लेम पे समोसे काफ़ी अच्छे बनते हैं। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा बट समोसे काफ़ी अच्छे बनते हैं, काफ़ी खस्ता। अगर आप हाई फ्लेम पे पकाएँगे तो क्या होगा, वो बाहर की लेयर तो पक जाएगी पर अंदर से कच्चा रहेगा, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। तो इसलिए समोसों को लो फ्लेम पे ही फ्राई करें। समोसों को फ्राई करने में आपको 15 से 16 मिनट लग जाएँगे। समोसे बिल्कुल बाहर जैसे बनके तैयार हुए हैं। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया। तो आप ये समोसे एंजॉय करें, खास करके बारिश के मौसम में। ये देखिए कितने खस्ता बने, आप इसके आवाज़ सुने। आप भी ये समोसे की रेसिपी ट्राई करें और बताएँ आपने समोसे कैसे बनाए। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.